ये सब हमें बेचा गया है। क्यों करना चाहते हो मेरे जैसे मेहनत और फिर उस प्रोसेस के थ्रू जाना चाहते हो सिर्फ एक kadwa sach डिस्कवर करने के लिए? जितना उसका attraction था ना, उतने लेवल का उसका satisfaction नहीं होता। mayawaadi duniya में हर चीज सिर्फ एक फंक्शन के लिए मैटर करती है। तो जो Stimulation हमें दिया गया है वो हमारे intelligence को choreograph कर रहा है। इतने गुजरे हुए हैं लोग दिमाग से। अल्टीमेटली जो चीज मैटर करती है वो ये है कि आज हम एक ऐसे समय पे रहते हैं जहां पे गांव वाले भाग के शहर जाना चाहते हैं और वो जिंदगी चाहते हैं, जबकि उन्हें पता नहीं कि शहर की जिंदगी ज्यादा मगजमारी की है। उधर आप जिंदगी जीवन का जो असली स्पीड और पेस है उसको आप एंजॉय नहीं कर सकते। कुदरत से आपका पूरा का पूरा कनेक्शन टूट जाता है, साथ में आपकी insaniyat गिर जाती है, क्योंकि सिंपली हर चीज का नेक्स्ट ऑप्शन है, चाहे वो खाना ऑर्डर करना हो, चाहे वो दोस्त बनाने हो, चाहे वो लड़की पटानी हो, हर चीज में इतने ऑप्शंस और ऑल्टरनेटिव्स हैं कि उनकी value गिर जाती है, जिसकी वजह से सिर्फ उनकी value नहीं गिरती, हमारी भी value गिरती है। ठीक है, तो अगर हम ये सारी अलग-अलग चीजें समझें तो हमें ये समझ में आएगा कि नो मैटर हम कौन हैं, हम कहां से हैं, हमारे Maa baap कैसे हैं, हम खुद कैसे हैं, हम कपड़े कैसे पहनते हैं, हम बात कैसे करते हैं, ये सारी चीजें सिर्फ senses को अप्लाई करती हैं और senses की value वहीं तक है जहां तक वो सेंस उस चीज को ऑब्जर्व कर पा रही है। मतलब एक गांव वाला insaan जिसके हाथ में आप कभी मोबाइल फोन पकड़ाओगे नहीं और उसको शहर की life का ग्लिम्स दिखाओगे नहीं, उसको कभी भी उस चीज के लिए लालच या लस्ट नहीं होगा, क्योंकि वो जहां है उस खुशी में वो संतुष्ट रहेगा। ये सब हमें बेचा गया है, लेकिन आप वही Stimulation उसके सामने से हटा दो तो उसकी attraction उन चीजों की तरफ गिर जाएगी, क्योंकि ये senses जो भी इंफॉर्मेशन गैदर करती हैं वो टेम्पररी हैं। ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मैंने क्या कहा, आप जो भी हो, आप जहां से भी हो, आपके Maa baap जैसे भी हो, आप जैसे भी कपड़े पहनते हो, आपकी भाषा जैसी भी हो, अल्टीमेटली जो चीज मैटर करती है वो ये है कि आप insaan किस प्रकार के हो। क्योंकि अगर आपको अंग्रेजी आती हो या कोई tribal Language आती हो, आपका बिहेवियर एक जैसा है या फिर एक अच्छा insaan जैसा है जो दूसरों के बारे में भी सोचता है और पोलाइट है और किसी को ट्रबल नहीं करता, वो उनकी वाइब में रिफ्लेक्ट करता है, उनके व्यवहार में रिफ्लेक्ट करता है। मेरे जैसा insaan उधर इज्जत देगा जहां पे मेरे को व्यवहार ज्यादा प्रेम की तरफ वाला दिख रहा है, not show off ego वाला। जैसे कि जस्ट because अगर मैं समझ लो मैं गांव से शहर आया मेरे जैसे कम से कम दस लाख लोग हर महीने गाँव से आते होंगे। उसमें से समझ लो दस लाख में से 9.9 लाख फेल कर गए, दस हजार लोग या कुछ सक्सेसफुल हो गए, उसमें से मैं तो सक्सेसफुल हो गया, मैंने फोर व्हीलर ले लिया, अब मैं लोकल ट्रेन में नहीं जाता। अब क्या मैं वो फोर व्हीलर जब अपने गाँव जाऊँ या फिर मैं जिस कोने में रहता हूँ जहाँ पे जो लोग स्ट्रगल करके आए हैं वो रहते हैं, उधर जाके मैं अपना फोर व्हीलर से एटीट्यूड में घूमूं और ऐसे सोचूं कि दूसरे लोग मुझसे कम है, तो मैं उतना ही बड़ा चू जितने बड़े मेरे senses हैं। आप समझ रहे हो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ? जो mayawaadi duniya है, मतलब जो दुनिया चमकती है, जिसके पीछे आप जाना चाहते हो, जिसके पीछे, जिसकी वजह से आज आपको अपने बारे में kam lagta hai, वो जो दुनिया है उसकी चमक बहुत टेम्पररी है और वो मैटर नहीं करती in the long run of life. अब प्रॉब्लम क्या है, लोग ये ना, ये मैंने तब नोटिस किया जब लोग मेरे को बोलते थे, स्पेशली गर्ल्स के केस में, लेकिन शरद भाई आपको तो, आपकी तो गर्लफ्रेंड्स थी ना, मतलब आप तो इस स्किल में इंप्रूव कर पाए ना, क्यों करना चाहते हो मेरे जैसे मेहनत और फिर उस प्रोसेस के थ्रू जाना चाहते हो सिर्फ एक kadwa sach डिस्कवर करने के लिए? mayawaadi duniya जो है उसमें बेसिकली क्या है कि जब तक हमने उधर जीता नहीं है हमें वो फिर भी पूरे टाइम चाहिए। आज आप समझ लो बाइक पे चल रहे हो, आपका मन करेगा एक दिन मैं कमा सकूं, मेरे पास फोर व्हीलर हो। जब आप फोर व्हीलर में आ जाओगे फिर आपका मन करेगा अब काश मेरे पास लग्जरी फोर व्हीलर हो। जब आप लग्जरी फोर व्हीलर में आ जाओगे फिर बोलोगे यार जैसे शहर में तो जो सबसे अच्छे लोग हैं वो तो हेलीकॉप्टर से ट्रैवल करते हैं, काश मेरे पास हेलीकॉप्टर हो। फिर आपके पास हेलीकॉप्टर आ जाएगा, फिर बोलोगे कि मैं यार सिर्फ अपने देश और ये सड़े हुए साले संडास जैसी स्मेल वाले शहर में क्यों ऐसे घूम रहा हूँ हेलीकॉप्टर में, मेरे को प्राइवेट जेट चाहिए, तो मैं अलग अलग देशों में घूमना चाहता हूँ। फिर आप वो करो, ये कब खत्म होगा? नंबर वन। नंबर टू, इसमें आप जब भी एक सब्सटैंशियल लेवल ऑफ प्रोग्रेस लाते हो, जैसे कि समझ लो आप टू व्हीलर से फोर व्हीलर वाले सीन पे आ गए, जितना उसका attraction था ना उतने लेवल का उसका satisfaction नहीं होता। समझ लो दस साल आप में हो, गाँव से निकल के दस साल लगे आपको फोर व्हीलर लेने में, दस साल तक आपको उस चीज का लालच है, जिस तरह से वर्जिनिटी में आदमी को सेक्स का लालच है, क्योंकि अभी तक हमारे पास है नहीं, जितना लालच है वर्सेस जब वो मिल जाएगा ना उतना फिर satisfaction भी रहना चाहिए ना। दस साल का satisfaction रहना चाहिए फोर व्हीलर लेने के बाद। अगर दस साल उसके पहले अपन उसके लालच में थे, मैं आपको बताता हूं एक दो महीने से ज्यादा उसका satisfaction नहीं रहेगा। उसके बाद आप mayawaadi duniya में हर चीज सिर्फ एक फंक्शन के लिए मैटर करती है। तो जब आप समझ जाओगे कि मेरा फोर व्हीलर इज जस्ट मेरे को यहां से वहां पहुंचाने के लिए, और अगर मौसम गंदा है तो उससे बचाने के लिए, उससे बड़ी कोई satisfaction आपको नहीं मिलने वाली इस चीज से। तो दस साल आपको दूसरों से कम लगा क्योंकि आपके पास नहीं था, लेकिन जब आ गया तो ज्यादा से ज्यादा एक दो महीने तक अच्छा लगा। जिस तरह से हम जब एक नया फोन खरीदते हैं जब हम एक नया फोन खरीदते हैं, हम उसको बिस्तर पे भी आराम से रखते हैं एकदम पहले एक हफ्ते दो हफ्ते।
या, या।
छह महीने बाद अपन घर के अंदर जाते हैं, ऐसे फेंकते हैं चेंज करने टाइम, फोन फेंका बिस्तर। एग्जैक्टली सेम तरीके से हम लड़कियों के साथ भी बिहेव करते हैं। जो लड़की हमें मिली नहीं, mayawaadi duniya में माया सबसे बड़ी फेमिनिनिटी ही होती है, वो चमक रही है। अब जब वो चमक रही है, अपने को वो चाहिए, जब वो अपने को मिल जाएगी, छह महीने में अपना बर्ताव पूरा का पूरा उसकी तरफ बदल जाएगा। इसलिए मैं कहता हूं, स्टार्टिंग से कहता आ रहा हूं कि it is more difficult to retain attraction of a woman than it is to learn how to attract a woman. Attraction बहुत सिंपल है, सौ सिखा रहे हैं यूट्यूब पे, वो भी मुझसे कॉपी करके, लेकिन उसको रिटेन करने के लिए अंदर सब्सटेंस चाहिए, जो अगेन वो ना सोच में ना उनको जो लोग देख रहे हैं उनके अंदर है। क्योंकि अगेन वो जो पूरी इंडस्ट्री है वो हेविली mayawaadi desire और drives के ऊपर पुश कर रही है। आप अगर देखोगे जो सबसे सक्सेसफुल नॉर्मली ये यूट्यूबर्स और ये सब रहते हैं, उनका हर थंबनेल, हर टाइटल एटसेट्रा आपको इनडायरेक्टली रिवर्स साइकोलॉजी के थ्रू कम दिखाने के लिए ही होता है कि अगर तुमने ये नहीं देखा तुम जिंदगी भर पीछे छुट जाओगे।
हाँ, हाँ, या।
Watch this if you want to be successful in life. अरे
हाँ।
मैं उसको कभी जिंदगी में मतलब कभी क्रॉस भी ना करूं, फिर भी वो मेरे सक्सेस के इंपैक्ट को एक परसेंट का इंपैक्ट नहीं कर सकता। लेकिन आप देखो ना, सब लोग कितना गहरे फंसे हुए हैं, आप खुद फंसे हुए हो। आप जितना टाइम फोन पे Spend कर रहे हो, आप हंड्रेड परसेंट फंसे हुए हो, हंड्रेड परसेंट फंसे हुए हो। लेकिन ये आपकी गलती नहीं है, ये गलती उन की है जिन्होंने यहाँ पे internet लाया, जिन लोगों ने स्मार्टफोन्स को बहुत सस्ता कर दिया, जिन लोगों ने फोर जी ओवरऑल हर जगह गांव-गांव में छोटे-छोटे बच्चों को पकड़ा दिया है, जिनको आज तक consciousness और रिस्पॉन्सिबिलिटी का जीरो आइडिया है। Consciousness in the sense, technology एक बहुत एडवांस्ड पावर है। आप वो गांव वाले को दो, जैसे कि एक बंदूक, गांव वाले को पता ही नहीं है कि बंदूक क्या होता है। आप एक शहर वाले को दो जिसको पता है दुनिया में वॉर होती है, उसमें बंदूक यूज करी जाती है लोगों को मारने के लिए, क्योंकि वो उसने टीवी पे देखा है। तो बंदूक एक टेक्नोलॉजी होगी। आपने एक tribal को पकड़ा दिया, आदिवासी insaan को, और आपने एक city वाले insaan को पकड़ा दिया। शहर वाला insaan जानता है इससे मैं किसी को मार सकता हूं, और उसको पता है कि मैं ट्रिगर दबाऊंगा तो गोली निकलेगी। जो आदिवासी है उसको नहीं पता, वो उसको खाने की कोशिश करेगा। तो जो Stimulation हमें दिया गया है वो हमारे intelligence को choreograph कर रहा है। और हमें ये बड़ा ध्यान रखना है कि bharatwasi होते हुए हमारे रूट्स को हमने कभी नहीं भूलना है, नंबर वन। नंबर टू, वो हो गई बात जब तक हम आइडेंटिटी की बात कर रहे हैं। दूसरी बात, हम जो अंदर से हैं हमें वो पहचानना है। बाहर हमें एक्स या वाई या जी नहीं बनना है, क्योंकि उस तरह के तो ऑलरेडी सौ करोड़ लोग हैं। आज अगर आप पहुंच के सक्सेस पा लिए और फोर व्हीलर खरीद लिए, अगर तुम्हारा गोल इतना छोटा था तो में तो कम से कम दस करोड़ फोर व्हीलर होंगे, तो तुमने क्या उखाड़ा? बस तुमने मतलब अपना जो गांव था या वो जो लोग तुम्हें लगता है तुमसे अब कम रह गए, उनके सामने तुम तोप बन सकते हो। तुम्हारे बगल में जो तुम्हारे ऑफिस में काम कर रहा है उसको तुमसे फर्क नहीं पड़ता। जो लोग सौ हजार किलोमीटर दूर तुम्हारे गांव में पड़े हैं उनको तुम internet पे दिखाना चाहते हो तुम सक्सेसफुल हो रहे हो। इतने गुजरे हुए हैं लोग दिमाग से, क्योंकि हमें सिर्फ यही प्रमोट किया जाता है, जिसकी वजह से हर insaan आज के जमाने में, चाहे वो आप हो एक tribal जगह से आते हुए, चाहे वो एक अमीर बाप का बच्चा हो, वो भी मेरे पास आते हैं कोचिंग के लिए, दोनों को अपने बारे में kam lagta hai. तो हमें ये समझना है कि ये कमी की फीलिंग हमें बेची गई है बिना हमारे चाहे, बिना हमें बताए।